हमारा education system को रोस्ट करने वाली आप लोगों ने इंटरनेट के ऊपर काफी सारी वीडियोस देखी होंगी, लेकिन ये वाली जो वीडियो है थोड़ी डिफरेंट है, क्योंकि इसके अंदर मैं यानी कि एक स्टूडेंट अपना व्यू बताऊंगा हमारे देश के education system के बारे में, कि मैं क्या सोचता हूं यहाँ के education system के बारे में। देखो, यहाँ पर जो मेन दोष है ना इस education system में, ये उन लोगों का है जो कि एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं, जो कि यहाँ पर गलत माइंडसेट को प्रमोट कर रहे हैं एंड स्टूडेंट्स के दिमाग में गलत मानसिकता को भर रहे हैं। वो गलत मानसिकता क्या है? तुम किसी टीचर के पास जाओ, जाने की भी जरूरत नहीं है, वो खुद ही आ जाते हैं अपना लेक्चर झाड़ने, एंड आके वो तुम्हें एक ही बात बोलेंगे, उनकी ये टैग लाइन होती है, अगर तुम्हें जिंदगी में सक्सेसफुल होना है, अच्छी लाइफ जीनी है, तो तुम्हें 24 घंटे पढ़ना होगा, पूरे के पूरे दिन पढ़ते रहो। देखो यार, यहाँ पर ना बेसिक चीज आती है, ये मानसिकता वाकई में गलत है, क्योंकि यहाँ पर ये मानसिकता ये कहती है कि या तो किसी इंसान को पर्टिकुलर डॉक्टर बनना है या इंजीनियर बनना है, एंड उसके लिए वो अपनी पूरी की पूरी जिंदगी निछावर कर देता है, जो कि यहाँ पर सबसे ज्यादा वर्स्ट सिनेरियो है, क्योंकि यहाँ पर वो student out of the box नहीं सोच पाता है, अदर एक्टिविटीज नहीं कर पाता है, जैसे कि मैं ये कर रहा हूँ। अब तुम लोग यहाँ पर खुद ही समझ जाओ, एंड यहाँ पर उसकी जिंदगी बेकार हो सकती है। एंड इसका जो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है वो अभी तक जो नीट का पेपर लीक हुआ था, उन स्टूडेंट्स ने कितनी मेहनत की एंड एक झटके में उनकी सारी मेहनत पे पानी फिर गया, खत्म। तो इस चीज से हम सबको सीख लेनी चाहिए, ये स्कूल एंड कॉलेज एंड ये जो पढ़ाई है ये हमारी लाइफ का सिर्फ और सिर्फ एक हिस्सा है, जो कि एक टाइम बाद खत्म हो जाएगा। हमारी पूरी की पूरी जिंदगी इसके ऊपर रिलाई नहीं करती है एंड ना ही करनी चाहिए। जो इंसान इस बात को जितनी जल्दी समझ जाएगा उतना ही उसके लिए अच्छा होगा। एंड वहीं पर अब बात आती है दूसरी तरफ मैं अपने ओपिनियन देने, तो यहाँ पर अगर मैं अपने ओपिनियन देना स्टार्ट करूँ एंड यहाँ पर अगर मैं खामियां निकालना स्टार्ट करूँ तो वीडियो लिटरली बहुत ही ज्यादा लंबी हो जाएगी। बेसिकली मेरे हिसाब से हमारे देश का education system पूरे वर्ल्ड में सबसे भद्दा है। दो पैसे का education system है हमारे देश का, एंड इससे सबसे ज्यादा मेरे ऐसे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम हो रही है। एंड यहाँ पर जितने भी स्टूडेंट्स या जितने भी टीनेजर्स बैठे होंगे वो मेरी बात से यहाँ पर एग्री जरूर कर रहे होंगे। लो तुम यही सुन लो, अभी ये समर हॉलीडेज खत्म हुए जून के, एंड समर हॉलीडेज स्टार्ट भी नहीं होते हैं, ये एक महीने की छुट्टी हमारी स्टार्ट भी नहीं होती, हमारे मुंह पर 8-8 प्रोजेक्ट फेंक के मार दिए जाते हैं एंड हमें कह दिया जाता है कि करो, एंड एक एक प्रोजेक्ट 30-30 पेज का, कितने तो यहाँ पर पेड़ बर्बाद होते हैं इससे तो। एंड छुट्टियां खत्म होते हैं, ये लोग जितने भी प्रोजेक्ट हैं वो सारे के सारे जमा करते हैं एंड उन्हें चेक करते हैं, हमें मार्क्स पकड़ाते हैं एंड सारे के सारे प्रोजेक्ट्स को डस्टबिन में फेंक देते हैं। यार तुम लोग क्या 100 मार्क्स का पेपर कंडक्ट नहीं कर सकते हो क्या? उसमें क्या दिक्कत है? ये कि नया क्या सिस्टम चलाया तुम? एग्जाम के टाइम पर हमें ये सुनने के लिए मिलता है कि ये वर्ड तुम्हें आंसर के अंदर लिखना है, नहीं तो तुम्हें मार्क्स नहीं मिलेंगे बोर्ड्स के अंदर भी। क्या भाई हम अपनी तरफ से नहीं लिख सकते? मुझे एक बात बताओ। बाकी ये सब बिल्कुल एकदम भेजा फ्राई है एंड education system तो बिल्कुल नर्क में जा चुका है, because सबसे बड़ा दुर्भाग्य तो हमारे education system का यही है कि हम अपनी ही भाषा में पढ़ाई नहीं कर सकते। जो भाषा ब्रिटिशर्स यहाँ पर छोड़ के गए हैं उसी के अंदर हमें पढ़ाई करनी होगी एंड अब उस भाषा के साथ हम ऑब्सेस्ड हो चुके हैं। कभी तुम लोगों ने इन लोगों से ये बात पूछी है कि सर आप तो इतना पढ़े लिखे हो, आपने तो बहुत ज्यादा पढ़ाई की है, आप कितने पैसे कमा रहे हो, आप कितनी लग्जरियस लाइफ जी रहे हो, आप तो अभी भी ऑटो से आते हो। यहाँ पर मैं पढ़ने के लिए मना नहीं कर रहा हूँ, मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि पढ़ना ही बंद कर दो, ठीक है, वो तो कोई बेवकूफी करेगा। मैं यहाँ पर ये कह रहा हूँ कि अपनी पूरी जिंदगी को इसके ऊपर रिलाई मत करो।